तो गाइस पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि लीन यांग ने इंगजिया हू के सभी लोगों को मार दिया होता है और इसके बाद इंगजिया हू बहुत ही ज्यादा शौक हो जाता है। वो बोलता है ये कैसे संभव है, ये कैसे हो सकता है। लीन यांग सिर्फ उसकी तरफ देखता है और हंसता है। और फिर इंगजिया हू अपने आसपास जितने भी लोग थे उनको बोलते हैं कि जाओ और उसके जाकर मारो। और फिर तुरंत इंगजिया हू किसी को कॉल लगाता है और बोलता है हमें यहाँ पर वेपन्स की जरूरत है, जल्दी हेडक्वार्टर पर बहुत सारे वेपन्स भेजो। और फोन के अंदर जो बंदा होता है वो बोलता है इतनी जल्दी क्यों। और उस बंदे का आवाज सुनकर इंगजुआ हू और भी ज्यादा शौक हो जाता है क्योंकि वो बंदा और कोई नहीं उल्फ होता है। और इंगजुआ हू के हाथों से वो फोन भी नीचे गिर जाता है। और हम पॉइजन ड्रैगन फैक्ट्री को देख पाते हैं जो कि इंगजुआ हू के फैक्ट्री है, जिस फैक्ट्री में जाकर उल्फ और उसके आदमी ने पहले से ही कब्जा कर रखा हुआ होता है। और उल्फ इंगजुआ हू को बोलता है मैंने इस जगह पर पहले से ही कब्जा कर रखा हुआ है। और हम उस जगह को देख पाते हैं जहाँ पर नीचे बहुत सारा लाशें पड़ा हुआ है। और इंगजुआ हू उल्फ को बोलता है मैं हार मानता हूँ, लेकिन मुझे हार मानने से पहले जानना है कि ये जो बंदा है ये क्या है। असल में इंगजिया हू लीनियांग के बारे में जानना चाहता है। उल्फ बोलता है लीनियांग वो तो मेरा रिसेंटली भाई है और वो सेकंड इन कमांड है, वो भी उल्फ एसोसिएशन का। और हम लीनियांग को देख पाते हैं जो कि एक एक करके इंगजिया हू के बाकी बंदों को भी हरा देता है। और इंगजिया हू बोलता है क्या वाइल्ड वुल्फ एसोसिएशन का सेकंड इन कमांड। इसके बाद हम देख पाते हैं कि पॉइजन ड्रैगन हॉल में उल्फ के सभी बंदे आ चुके होते हैं और वो इंगजिया हू के बंदे को पकड़ लेते हैं। और उल्फ आकर सीधा लीनियांग को गले लगाता है और बोलता है तुमने अकेले ही पॉइजन ड्रैगन हॉल को हरा दिया है। और लीनियांग उल्फ को दूर रखता है और बोलता है ठीक है ठीक है बस हो गया। और लीनियांग उल्फ को ये भी बोलता है मैंने तुम्हारे मदद किया था क्योंकि तुम डेंजर में थे, लेकिन मेरी बात भी तुम्हें सुनना पड़ेगा। ये जितने भी लोग यहाँ पर इंजर्ड है उन लोगों को तुम हॉस्पिटल लेकर जाओगे। और फिर उल्फ अपने बंदों को बोलता है तुम लोगों ने सुना नहीं कि लीनियांग ने क्या कहा है, जल्दी से जाओ और इन लोगों को हॉस्पिटल लेकर जाओ और ये लोग जब तक रिकवर नहीं कर लेते इन लोगों के ऊपर नजर रखना। और ये सुनने के बाद वहाँ पर जितने भी आदमी थे वो लोग बोलते हैं सेकंड इन कमांड जिंदाबाद, सेकंड इन कमांड जो भी बोलेंगे हम वही करेंगे। और उल्फ ये देखकर बहुत ही ज्यादा हंसता है और वो लीनियांग को भी पकड़ लेता है और बोलता है देखो ये सभी तुम्हारे बात मान रहे हैं। इसके बाद लीनियांग बोलता है ठीक है अभी मैं जाता हूँ। और फिर लीनियांग यूनरोंग के घर आ जाता है। और घर आने के बाद लीनियांग बोलता है शायद यूनरोंग घर पर नहीं है, वो शायद काम पर बिजी हो। कमरे के अंदर लीनियांग देखता है उसके जो दो मेड्स है वो कुछ पढ़ रहे हैं। और लीनियांग उन दोनों के पास आकर बोलता है तुम लोग क्या कर रहे हो। वो दोनों मेड्स उस बुक को छुपा लेते हैं और बोलते हैं कुछ भी नहीं। ये देखने के बाद लीनियांग के समझ आ जाता है कि ये दोनों कुछ तो छुपा रहे हैं। और हम देख पाते हैं कि उनके हाथ में एक उआ जिया लैंग्वेज बुक है। और ये देखने के बाद लीनियांग हंसता है और बोलता है तुम दोनों हुआजिया लैंग्वेज सीखने के बाद क्या करोगे? इसके बाद वो दोनों शर्मा जाते हैं और वो दोनों हुआजिया लैंग्वेज में बात करते हैं कि हमारा मजाक मत उड़ाओ, लेकिन ये दोनों हुआजिया लैंग्वेज को ठीक से बोल नहीं पाते, जिसकी वजह से लीन यांग और भी ज्यादा हंसता है और बोलता है तुम दोनों तो अभी तक हुआजिया लैंग्वेज को पूरी तरीके से सीख भी नहीं पाए। इसके बाद वो दोनों थोड़ा गुस्सा हो जाते हैं और अपने मुंह फुलाकर बैठ जाते हैं और फिर वो दोनों गुस्सा होकर लीन यांग के ऊपर जंप मारते हैं और वो दोनों लीन यांग के ऊपर नीचे गिर जाते हैं और लीन यांग बोलता है तुम दोनों मेरे पास मत आओ, और वो लोग लीन यांग के पास आते हैं, जिसकी वजह से लीन यांग के अंगूठी से वो पिंक वेव फिर से निकलना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से वो दोनों अपना कंट्रोल खो बैठते हैं। तभी वहाँ पर यून रोंग आ जाती है और वो ये देखकर अपना बैग नीचे फेंक देती है और यून रोंग बोलती है लीन यांग तुम ये क्या कर रहे हो? और ठीक यहीं पर ही एपिसोड 45 खत्म हो जाता है। तो आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट एपिसोड जल्दी लाने की कोशिश करूंगा। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।